दोस्तो आज किस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बिहार से लेटेड एक वेकेंसी की और इसका जो है नोटिफिकेशन भी रिलीज कर दिया गया है टोटल पोस्ट की बात करें तो 221 पोस्ट के लिए यह वेकेंसी जोने वाली है इस vacancies later पूरी जानकरी आप लोगों को देने वाला हूँ qualification क्या है, salary क्या दी जाएगी, job location कहाँ पे होगा और आवेधन कैसे आप कर पाओगे पूरी जानकरी हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दू अगर आप ने हो, अगर आप इसी तरह की ने नी jobs की बारे में अपडेट जानना चाहते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल एकन जरूर प्रेस करें इससे क्या होगा कि जब भी कोई नही वेकेंसी आती है एक्सेंड मतलब जब यह वेकेंसी आई थी तो उसका डेट खतम हो गया था बट क्रोणा वाइरस की वएसे, कोबिट 19 की वएसे इस वेकेंसी का जो है डेट बरहा दिया गया है ताकि जादे से जादो एस्टुडेंट जो है इस वेकेंसी के लिए अपलाई कर पाए तो सबसे पहले हम लोग डेट के बारे में जानने बाले एक्स्टेंडेंट डेट के बारे में कि कब तक अपलाई कर पाएंगे फिर इसके बाद हम लोग qualification वेगर के बारे में जानेंगे सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो रेशेशन के बारे में बताए गया है और यहाँ पर बताए गया है कि विग्यापन संख्या इतना आप पर देख सकते हैं अगर हम ऑनलाइन आवेदन भनने की अंतिमति थी की बात करें तो यहाँ पर 15 जो है यहाँ पर बात की गई है 15 जून तक जो है आप ऑनलाइन आद्वेदन की अंतिमति थी बढ़ सकते हैं ठीक है तो यह हो गई डेट्स की बात अब हम बात कर लेते हैं उस ऑफिशन नोटिफिकेशन की जहां पर बताए गया है कि कौन-कौन आवेदन कर सकता है सैली क्या मिलने वाली है जोब लोकेशन क्या होने वाली पूरी जानकर यह हम लोग नेक्स जो है ओफिशन नोटिफिकेशन में जाने वाले हैं कि दोस्तों यह रहा सेकेंड नोटिफिकेशन इसको मैं थोड़ सो जूम कर लेता हूं ताकि आप लोके लेली समझभाओ और यहां पर देख सकते हो बिहार लोग से वायोग यानि बिहार PCS की तरफ से वेकेंसी जाहिए सैक्षिन की योगीता की बात कर लेती काउंसिलिंग अचारे अत्वा विदाले से लेटर बाते बताई गई है तो इसमें जो डिग्री जो होनी चाहिए न वो बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए तो आप इसके लिए अलिजबिल होने वाले है एस क्रिटीरिय की बात करूँ तो नियूंतम उम्र सिमा जो 22 वर्स रखा गया है अधिक्तम 35 वर्स रखा गया है और यहां पर कर्मी के परसास में सुधार विभाग विहार सरकार के तुद्धरा के अंत्रगात यहां पर जो अपका एक्जाम जो होगा पेपर वन एंद पेपर टू में होगा ठीक है पेपर वन में हंडिर मास्क का सामाने हिंदी पूछा ज लिए तो बैचलर्स रिग्रीत होनी चाहिए उसी के अकोटिंग जो सब्जेक्स से अपलोग का एक्जाम होने वाला है इसा पर टर्म सेंड कंडिशन के बारे में पूरी जानकाई दी गई है क्रेमी लेयर है तो अगर आपको जैसे आरक्षन का लाब अगर आपको मिलता हु जाएगा तो इस टाम जो है ओरिजन कोपी आपको जो है सम्मिट करना होगा इंटरनेट या पोस्टर बैंकी अध्यान के लिए जो तरदाई नहीं होगा ता अब यह अंतिवतित्यों का इंतिजार नहीं करेंगे यानि आपको जो है डड़ से जल जो है अपलाई कर देना है लास्ट डेट का इंतिजार नहीं करना है कि लास्ट डेट कब होगा नेक्स यहां पर बताई गई है देख सकते हो चेन का अधार बताया गया है नियुक्ति हितु चेन लिखित मुख्य परिक्षा के अधार पर किया जाएगा जैसा कि मैंने आपको पहली बताया है और यहां कि यहां पर बात की गई है वैसे अभ्यारती आप इत्रपत बढ़ने संबंध यह कुछ इंस्ट्रक्शन के बारे में दिया गया है कब से कब तक अपलाई कर पाया हुए तो यह तो पहली की डेट है और पुरानी डेट है तो इसको आपको देखना नहीं है नहीं वाली यृक्त की डिस्क्रिप्षण में दे दुँगा अगर आप से नोटिफेगेशन को डॉलोड करना चाहरें तो लिंक से को चारहिए लिंक हमारा आप इलिग्राम कर प्रिक को मिल मिल जागा और जान से आपको डून लट कर सकते हो दो स्लीं है यृक्डर कबारें आदो खता आप घर बैठे उसके लिए अप्लाइ कर प्राएं फिलाल आज के लिए तरहें वीडियो का से लगा असके बारे में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेट सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यों सुमाइज